हेलो एवरिवान वेलकम टू स्कूल डायरीज सो चलिए आज के वीडियो में हम करेंगे हमारे ग्रामर भुक का लास्ट यूनिट सारे यूनिट हमने कम्प्लीट कर लिये हैं सारे यूनिट आपको इंग्लिश ग्रामर प्लेलिस्ट में मिल जाएंगे सो अब सिरुफ लास्ट यूनिट बचा है सो आज के वीडियो में हम करेंगे यूनिट नमबर सेवेंटीन कॉम्प्रिहेंशन और इसी के साथ क्लास वन ग्रामर की पढ़ाई भी हमारी कम्प्लीट हो जाएगी सो चलिए स्टार्ट करते हैं सो देखिए कॉम्प्रिहेंशन ये है हमारा यूनिट नमबर सेवेंटीन कॉम्प्रिहेंशन सो कॉम्प्रिहेंशन क्या होता है कॉम्प्रिहेंशन मतलब आपको एक छोटा सा पैसेज दिया जाएगा या एक छोटा सा स्टोरी दिया जाएगा ठीके और उसमें से जो है questions पूछी जाएंगे और आपको उनके answer लिखने हैं या फिर टिक मारने हैं ठीके So ये हम class में भी करते हैं जिनको हम seen passage या unseen passage करके पढ़ते हैं ना So देखें English exam का ये एक main part है ठीके एक passage आपको दिया जाता है और आपको वो ध्यान से पढ़ना है ठीके और उसको अच्छे से समझना है कि उसमें बताया क्या गया है और उसके बाद जो questions पूछे जाएंगे वो आपको answer करने हैं ठीके So यहाँ पर भी देखिए read this story So यहाँ पर एक story दी गई है छोटी सी So देखते हैं पढ़ते हैं और फिर हमें करने है उस story के question answers So start करते हैं So ध्यान से सुनिएगा story So यहाँ पर देखिए एक कब का picture है कब कौन होता है लाइन का बेबी लाइन के बेबी को कब बोलते हैं ठीके C.U.B. कब शेरू is a lion कब इस कब का नाम क्या है शेरू So शेरू नाम का एक lion का बच्चा था He does not brush his teeth वो अपने दांतों को साफ नहीं करता था He does not take bath और वो नहाता भी नहीं था बात मतलब क्या है नहाना So does not वो नहाता भी नहीं था He gets ill और फिर क्या हुआ ना वो brush करता था ना नहाता था मतलब वो अपनी body को बिलकुल भी साफ नहीं रखता था So क्या हो गया He gets ill वो बिमार हो गया His mother takes him to a doctor तो उसकी ममी ठीक है Lioness जो कब की ममी है वो उस शेरू को एक डॉक्टर की पास ले गई The doctor says और डॉक्टर ने कहा Always be clean हमेशा साफ सुतरे रहो Brush your teeth ठीक हमेशा अपने दातों को साफ करो क्योंकि बिना ब्रश किये अगर आप खाना खाओगे सो जो जो germs और गंदगी आपके मुँ में है वो चाएगी आपके पेट में ठीक है और बिमारी भी बनाएगी ठीक है So doctor ने कहा हमेशा साफ सुतरे रहो और ब्रश भी किया करो Take these pills और ये दवाई ले लो Pills मतलब दवाई ठीक है अब हम देखते हैं कि इसमें questions क्या पूछे है बहुत ही आसान है चली देखते है Who is Sheru? Sheru कौन था? Tiger Cup, Tiger का बेबी था? या Lion का बेबी? Lion का बेबी ठीक है So Lion Cup में टिक करेंगे Does he brush his teeth? क्या वो अपने दांतों को ब्रश करता था? नहीं करता था है ना So Yes, No So हम No पे टिक करेंगे Who gets ill? बिमार कौन हुआ था? Sheru की Sheru की मम्मी? Sheru बिमार हुआ था है ना So हम Sheru पे टिक करेंगे Where does his mother take him? उसकी मम्मी उसे कहां लेके गई? To a doctor, to a school So कहां लेके गई थी? डॉक्टर के पास है ना So हम to a doctor पे टिक करेंगे Do you brush your teeth? क्या आप अपने दान साफ करते हैं? करते हैं है ना So हम Yes, पे टिक लगाएंगे ये आपके बारे में पूछ रहेंगे क्या आप अपने दान साफ करते हैं? ठीके, सो हम तो करते हैं So हम Yes, पे टिक मारेंगे So देखा आपने कितना आसान है इसी को हम comprehension बोलते हैं चोटा सा एक passage या story कुछ भी दिया जाएगा ऐसा हिंदी में भी आता है जिसे आप पठिद गद्यांश या अपठिद गद्यांश करके पढ़ते हैं ठीके, सो ऐसे दिया जाएगा और questions पूछे जाएंगे जिसमें आपको simple से answer देना है So इसमें सिर्फ इसी बात का ध्यान रखना है कि आप passage को अच्छे से समझे ठीके, अगर आपने कहानी समझ ली फिर चाहे कितने भी questions उल्टे सीधे पूछ ले आप आराम से उसका answer दे पाओगे ठीके, एक और example है, देखते हैं So देखिए, यहाँ पर भी आपको एक story दी गई है इस story को अच्छे से पढ़ना है और answers ढूणने हैं जो questions में पूछे गए हैं, ठीके So देखते हैं A lion was sleeping in the jungle एक lion, एक share जंगल में सो रहा था A mouse started playing with his mane और एक चूहा उस lion के mane के साथ खेलने लगा मतलब उनके lion के जो बाल होते हैं जो लंबे-लंबे बाल नहीं होते lion के सर के उपर ठीके, तो उसके साथ जो है चूहा खेलने लगा मतलब उसके body के उपर खेलने लगा जिससे क्या हुआ? The lion got angry उस छेर को जो है गुसा आ गया क्योंकि वो सो रहा था और इस चूहे ने उसको disturb कर दिया He wanted to kill the mouse और उसका मन हुआ कि वो चूहे को पकड़ के मार दे The mouse said Mouse ने बोला चूहे ने बोला Don't kill me I may help you later मुझे मत मारो क्या पता मैं तुमारे कल काम आओ क्या पता मैं तुम्हें कल help करू ठीके? तो आज मुझे मत मारो कभी किसी और दिन मैं तुमारी मदद कर सकता हूँ इस तरह के से चूहे ने कहा The lion laughed तो शेर को जो है हसी आ गई और उसने भी सोचा और एक दिन lion जो है फस गया The mouse cut the ropes off the net और जो mouse है उसने जो है उस net की तार को कुतर-कुतर के काट दिया और lion को आजाद कर दिया उस net से मतलब वो जाल उसने काट-काट कर फाड दिया The lion was free और lion अब आजाद हो गया The lion thanked the mouse for saving his life ठीक है? सो lion ने चुहे को thank you बोला उसकी जान बचाने के लिए सो ये कहानी हम सबने पड़ी भी हुई है और देखी भी होगी है ना ये बहुत ही famous story है सो यही यहाँ पे भी दिया गया है सो अब यहाँ पे question answers देखते हैं इसके related जो पूछे गए है देखे question number one what was the lion doing in the jungle? lion जंगल में क्या कर रहा था? shouting चिला रहा था sleeping सो रहा था सो हम सो रहा था पे टिक करेंगे sleeping वो तो सो रहा था है ना? who said? किसने बोला? don't kill me मुझे मत मारो ये किसने बोला था? चुहे ने बोला था है ना? जब lion उसको मारने वाला था सो हम mouse पे टिक करेंगे did the lion kill the mouse? क्या lion ने mouse को मारा? नहीं मारा है ना? उसने उसको छोड़ दिया था ठीक है? सो हम no पे टिक मारेंगे नहीं मारा था where was the lion caught? lion कहा पकड़ा गया था? मतलब lion किस में फस गया था? so inner net हम inner net पे टिक मारेंगे then what did the mouse cut? सो mouse ने क्या काटा? उस चुहे ने क्या काटा था? रसी काटी थी है ना? rope मतलब रसी so ropes पे हम टिक मारेंगे यहाँ पे दिया है fruits जो की गलत है who saved the lion's life? सो शेर की life किसने बचाई थी? शेर की जान किसने बचाई थी? mouse ने ठीके? यहाँ पे hunter दिया है hunter मतलब शिकारी ठीके? तो शिकारी तो बताया है नहीं यहाँ पे कहानी में तो हम mouse पे टिक मारेंगे क्योंकि mouse ने lion की जान बचाई थी सो देखा कितना आसान है अगर आपको story आती है तो आप आसानी से यह सब कर सकते हो question answers अब आगे देखते हैं और यहाँ पर दिया है एक और example इसमें देखिए कुछ कहा नहीं गया है न story सो देखिए पहले example में story भी थी और एक picture भी था दूसरे example में सिर्फ story थी कोई picture नहीं था अब तीसरे example में सिर्फ picture है और ना कुछ बताया गया है ना यहाँ पर कुछ लिखा हुआ है ठीक है सो इसको हम बोलते हैं हिंदी में चित्र वर्नन मतलब एक चित्र दिया जाएगा और उस चित्र को देखकर आपको question answers करने है यह हिंदी में भी आता है जिसे हम चित्र वर्नन बोलते हैं एक picture देते हैं और प्रशन पूछे जाते हैं और हमें वो प्रशनों के उतर पे सही निशान लगाना बढ़ता है तो वही है यह English में ठीक है picture composition बोलते हैं इसको ठीक है मतलब picture देखकर answer करना तो यहाँ पे picture देखकर हमें पता चल रहा है कि यह एक school का picture है और यहाँ पे क्या-क्या हो रहा है और यहाँ पे जो है बहुत सारे बच्चे खेल रहे हैं कुछ बच्चे खाना खा रहे हैं ठीक है और एक teacher यहाँ पे खड़ी है और यह कौन है school का pune pune कौन होता है जो school के कामों में help करता यानि एक assistant होता है जैसे कि bell बजाता है school में principal और teachers की help करता है ठीक है तो वो pune होता है अब देखते हैं इसके questions क्या पुछे गए है देखे which place is shown in this picture इस picture में कौन सी जगा दिखाई गई है so a school, a hospital so कौन सी जगे है school का picture है ठीक है so school पे टिक मारेंगे who is ringing the bell bell कौन बजा रहा है a maid एक maid बजा रही है या एक pune so हम pune पे टिक मारेंगे then what is going on क्या चल रहा है उस picture में क्या चल रहा है prayer चल रहा है कि recess recess मतलब lunch break so picture देखके हमें पता चल गया कि recess चल रहा है क्योंकि बच्चे खाना खा रहे है और खेल रहे है so prayer नहीं है recess है so recess पे टिक मारेंगे who is having a notebook in her hand so एक notebook किसके हाथ में है किसने notebook पकड़ी हुई है teacher की driver so teacher के हाथ में notebook है naming word क्या है noun किसी person का नाम place का नाम thing का नाम और animal या births का नाम ठीक है so children, बच्चे eating मतलब खाना खाना जो की एक doing word है and playing भी खेलना जो की एक doing word है यह दोनो action words है और यह हमारा naming word है क्योंकि बच्चे मतलब person का नाम है है ना so children पे हम tick मारेंगे then last question do you bring homemade food in lunch break क्या आप भी homemade food लाते है lunch break में हाँ हम तो घर का बना ही लाते है lunch break में है बाहर से तो नहीं लाते मम्मी बना के देती है ना खाना homemade food मतलब घर का खाना so हम भी घर का खाना ही lunch break में खाते है school ले जाते है ठीके सो हम yes मारेंगे और yes पे टिक करेंगे so ये था हमारा last last topic इस unit का जो की एक picture composition है और इसी के साथ हमारी grammar की पढ़ाई भी complete हो गई है सारे units हमने कर लिए है okay class 1 के so हमारी class 1 की grammar की पढ़ाई हो गई है complete so अब मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए bye bye take care पे प्याए हैं अब प्याए हैं अब लाए हैं अगर